Su's Food Corner Hindi में आज बन रहा है Suji Ke Gulab Jamun. ऐसे गुलाब जामुन जो बहुत ही कम Ingredients से बन जाते हैं। बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं शेयर की हूँ इस तरह से एकदम सॉफ्ट, नरम और रसीले गुलाब जामुन बनाने के लिए। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिए और अगर सूजी के गुलाब जामुन आप कभी बनाते हैं तो ये रेसिपी ज़रूर फॉलो कीजिए, आपका बहुत अच्छा लगेगा। और ढेर सारे टिप्स एंड ट्रिक्स है तो आपका गुलाब जामुन कभी चिपटा नहीं होगा, ना ही कभी फटेगा। नमस्कार, मैं हूँ शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा channel Su's Food Corner Hindi पे। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो Suji Ke Gulab Jamun बनने का पहला यहाँ पे टिप ये है कि हम बारीक वाला सूजी लेंगे। जो रेगुलर सूजी होता है ना, जिसमें हम उपमा वगैरह बनाते हैं वो ना लें, जिसमें हम हलवा बनाते हैं बारीक दाना वाला वो लें। अगर बारीक दाना वाला ना हो तो आप रेगुलर सूजी को थोड़ा ग्राइंड कर लें, पर उतना बारीक नहीं होता है। अगर आपके पास बारीक सूजी है तो वो निश्चिंत यूज़ करें। तो एक कप मैं ले ली हूँ, लगभग डेढ़ सौ ग्राम है। एकदम लो फ्लेम पे गैस को ऑन किए हैं, पैन में इसको ड्राई रोस्ट करेंगे और बस कुछ मिनट के लिए करेंगे। ध्यान रहे इसका कलर चेंज ना हो पाए। बस दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम में इसको रोस्ट कर लेंगे। ज़रा सा इसमें बस हीट लग जाए तो इसको निकाल देंगे। अब दूसरा एक पैन ली हूँ, इसमें ना एक बड़ा चम्मच में घी ली हूँ। चारों तरफ इस तरह से फैला ले, अगर नॉन स्टिक है तो ठीक है, नहीं तो अगर नॉर्मल पैन लेते हैं तो थोड़ा फैला ले ताकि इसमें सूजी ना चिपके। जो बाउल में मैं सूजी ली हूँ उसी बाउल में नाप के दो कप दूध ली हूँ। ये रेगुलर दूध है, उबला हुआ दूध है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे। अब इसको हम अच्छे से थोड़ा गुनगुना होने तक इसमें पकाएंगे और आधा छोटी चम्मच हम इलायची पाउडर डाल दिए। तो जब तक एक बस उबाल आएगा, एकदम ज़ोर से उबालने की ज़रूरत नहीं है, ज़रा सा उबाल आने लगे, मतलब थोड़ा सा हम ये गर्म हो जाए तब हम इसको फ्लेम लो कर देंगे, क्योंकि हम मीडियम फ्लेम पे इसको चढ़ाए थे। फ्लेम लो करके अभी इसमें हम डालेंगे सूजी। यहाँ पे ध्यान रखिए कि एक हाथ से डालते जाए, दूसरे हाथ से चलाते जाए। बेसिकली गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। अगर गुठलियाँ पड़ जाएगी तो गुलाब जामुन के अंदर गांठ रह जाएंगे और ये अच्छा नहीं लगेगा। तो बस इस तरह से मिलाते जाए और चलाते जाए। देखिएगा सूजी ना सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लेगा और मॉइस्ट बन जाएगा, फूल जाएगा, अच्छे से मथा जाएगा। तो ये चीज़ ज़रूरी है, जितना आपका अच्छा आपका सूजी यहाँ मथाएगा, पकेगा, उतना अच्छा गुलाब जामुन बनेंगे सूजी के। एकदम खोआ और मावा की तरह उसका कंसिस्टेंसी आ जाएगा। तो लो फ्लेम पे ही रखें, एकदम सुखा ना दे, ज़रा सा ये मॉइस्ट रहे उस समय इसको गैस पर निकाल देंगे, प्लेट पे उतार के रखेंगे। जब तक थोड़ा छूने लायक बन रहे हैं हम चाशनी बना लेंगे। डेढ़ cup में उसी कटोरे में पानी ली हूँ, डेढ़ cup में चीनी ली हूँ। मीडियम फ्लेम पे रखें, थोड़े से केसर के पत्ती डाल दी, ऑप्शनल है पर हो तो ज़रूर डालें। इलायची पाउडर एक छोटे चम्मच, और बहुत ज़रूरी है तीन चार बार बूंद नींबू के डाल दें, नहीं तो क्या होगा ना, चीनी का थोड़ा इसमें क्रिस्टलाइजेशन का रहता है चांस। तीन चार बूंद नींबू डाल दे, बैलेंस आउट हो जाता है। मीडियम फ्लेम को इसको चढ़ने दे। तब तक चलते हैं हमारे जो सूजी है उसको देखते हैं। सूजी जो है छूने लायक बन गया है, ठंडा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिए इस बात का, बहुत ज़रूरी टिप है। इसको अभी हमको सानना है, जब ये सुसुम रहे तभी करें। अच्छा, अगर इस स्टेज पे कभी-कभी सूजी आपका हार्ड हो जाता है, थोड़ा सा कटोरे में दूध लें और इसको डाल डाल के मसल लें। अगर आपका गीला हो गया है तो थोड़ा सा अमूल का पाउडर या फिर मिल्क पाउडर किसी भी ब्रांड का आप डाल दें। तो दोनों मैंने आपको तरीका बता दिया है। और जब थोड़ा सान ले, आधा तक पहुंच जाए, तब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। अब घी डालने के बाद वापस से इसको अच्छे से सान ले, मक्खन की तरह इसको सानना चाहिए। जितना अच्छे से ये सनाएगा उतना अच्छा आपका गुलाब जामुन बनेगा, उतना ही अच्छा राउंड शेप में रहेगा। नहीं तो क्या होगा, गुलाब जामुन फट जाएगा, तेल में क्रैक पड़ जाएगा। तो सारी चीज़ें मैंने बता दिया है। सान ले, चार से पाँच मिनट लगेगा। और देखिए ये कितना सॉफ्ट एकदम मक्खन की तरह बना है। क्या करेंगे ना, आधा पार्ट में डिवाइड कर देंगे, आधे को मैं रख दूंगी। पहला पार्ट का छोटी छोटी लोई तोड़ के मीडियम साइज का, अब चाहे तो एकदम छोटा कर सकते हैं, चाहे तो लंबा कर सकते हैं, चाहे तो बड़ा कर सकते हैं। मैं कर रही हूँ मीडियम वाले। तो देखिए इस तरह से लोई तोड़ दी। अब देखिए इसको हाथों के हथेलियों के बीच में दबाना है, तीन चार बार कस कस के दबाना है ताकि जो शेप है पूरा परफेक्ट गोल बने और इसमें क्रैक ना रहे। क्रैक रह जाएगा तो ये तेल या घी में फट जाएगा। तो दबा दबा के गोल गोल करके लोई बना दे। और यहाँ पे तेल या घी, मैं तो तेल ली हूँ, आप चाहे तो घी ले सकते हैं। पहले अच्छा गरम कर ले, ये नहीं कि पूरा धुआं निकले, पर अच्छा गरम कर ले, फिर मीडियम करें और तब डाले गुलाब जामुन। ध्यान रखें इस ट्रिक का, पहले हाई पे करें, अच्छा गर्म हो जाए मीडियम कर ले, फिर गुलाब जामुन डालें और पहला तीन चार मिनट इसको ना छुएं। तीन चार मिनट बाद जब थोड़ा नीचे से सिका जाएगा तब इसको कोई भी स्पैचुला से ज़रा सा हिला लें और फिर मीडियम पे ही इसको तलते रहें। सूजी के गुलाब जामुन है, लो फ्लेम पे नहीं तलाता है, मावा या खोआ का हो तब लो फ्लेम पे तलाता है। इसका फ्लेम मीडियम ही रखें और ये ग्रेजुअली सिकते सिकते ऊपर आ जाएगा। अगर फटने लगे गलती से भी तो टेम्परेचर एडजस्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। और जब ये सुनहरा हो जाए, अच्छे से एकदम कलर आ जाए, देखिए अब इसको तेल से निकाल के इसको इंस्टेंटली डालना है चाशनी में। चाशनी को जब गुलाब जामुन डाले तो ध्यान रहे कि सुसुम रहे, वार्म रहे, इसलिए मीडियम फ्लेम पे इसको ऑन कर दे चाशनी को, ताकि नीचे से थोड़ा आंच लगते रहे और ये गुलाब जामुन ना अच्छे से चाशनी को सोख ले। तीन से चार मिनट नीचे से आंच दे मीडियम फ्लेम का, फिर मिला ले। दूसरा बैच भी देखिए गुलाब जामुन का मैं बना दी हूँ, ये भी बेहतरीन बने हैं, एक भी गुलाब जामुन फटा नहीं है, क्रैक नहीं पड़ा है, अच्छे से शेप ले लिया है। इन बातों का ध्यान रखें, टेम्परेचर का खास करके ध्यान रखें। सूजी गुलाब जामुन है, बहुत ज़रूरी है। चाहें तो थोड़ा कम पहले बनाएं, अगर अच्छा बनता है फिर बनाएं। तो बस इसको भी हम डाल दिए चाशनी में और देखिए कितना अच्छे से सोक कर रहे हैं। मैं छोड़ दी थी एक डेढ़ घंटे के लिए, डिपेंड करता है कि आपका कितना टाइम लगता है। एक डेढ़ घंटे में तो ये अच्छे से सोक हो जाना चाहिए। और डेढ़ घंटे बाद देखिए गुलाब जामुन जो है हैवी हो गया है, फूल के नीचे बैठ गया है, अच्छे से पूरा गोल गोल राउंड राउंड ये शेप ले लिया है, ना चिपटा हुआ है ना फटा है, बेहतरीन गुलाब जामुन बन के तैयार हुआ है सूजी का। और देखिए इसको मैं सबको दिखाती हूँ कि कितने नरम बने हैं। शेप देखिए पूरा अच्छे से होल्ड किया है, इतना सॉफ्ट है ना, एकदम मखमली है। तो इसको इस तरह से मैं सर्व की हूँ। त्यौहार का मौका आ रहा है, होली आ रहा है, तो इस तरह से सूजी के गुलाब जामुन बना के अपने परिवार में आप खुशियाँ बांटिए। बहुत कम Ingredients से बना है, जैसे मैंने कहा ना इसमें खोआ है, ना इसमें मिल्क पाउडर है, ना इसमें कोई ऐसा चीज़ है जो घर में अवेलेबल नहीं होता। तो इस बारी एक बार ये ट्राई कीजिए। अगर पहली बार बना रहे हैं तो थोड़ा सा बना के देखिए, अगर अच्छे बनते हैं तो ज़रूर बनाइए, निश्चिंत अच्छे बनेंगे, ये गारंटी है मेरा। एक बार आप ट्राई कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो अब समय है कमेंट ऑफ द डे का। आज का जो कमेंट है वो है शिल्पा सेनापति का। वो लिखती है, your voice and cooking style is really awesome, thank you so much for the tasty recipes. Thank you so much Shilpa, आपने इतना प्यारा सा कमेंट किया और इतना केयर किया कि मुझे आपने वापस कमेंट करके ये चीज़ बताया। Thank you for all your love and support. और आज का जो रेसिपी है सूजी के बेहतरीन गुलाब जामुन, बहुत अच्छा बनेंगे। सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने शेयर किए हैं, तो एक बार यह बनाइए, बना के त्यौहार का आनंद लीजिए अपना परिवार के साथ। ये सूजी की गुलाब जामुन आप बना के एंजॉय कीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा मेरे चैनल को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.